श्रावण मास की कृष्ण एकादशी का नाम कामिका एकादशी है। कामिका एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से हर बिगड़े काम बनते हैं, पितरों के कष्ट दूर होते हैं, भक्तों को मोक्ष की प्राप्ति होती है और इसके सुनने मात्र से वाजपेयी यज्ञ का फल मिलता है। पापों से डरने वाले मनुष्य को कामिका एकादशी का व्रत और भगवान विष्णु का पूजन जरूर करना चाहिए। पाप रूपी कीचड़ में फंसे हुए और संसार के मोह रूपी माया जाल में फंसे हुए मनुष्य के लिए इस एकादशी का व्रत और शंख, चक्र, गदाधारी भगवान विष्णु का पूजन अत्यंत आवश्यक है। इससे बढ़कर पापों के नाशों का कोई भी अन्य उपाय नहीं है। कामिका एकादशी की व्रत कथा इस प्रकार से है। एक गांव में एक वीर क्षत्रिय और ब्राह्मण रहते थे। उन दोनों की एक दूसरे से बिल्कुल नहीं बनती थी और दोनों में अनबन रहती थी। एक दिन किसी कारणवश क्षत्रिय की ब्राह्मण से हाथापाई हो गई और ब्राह्मण की मृत्यु हो गई। उस क्षत्रिय ने अपने हाथों मारे गए ब्राह्मण की क्रिया करनी चाही,परन्तु इस पर नाराज ब्राह्मणों ने उसे क्रिया में शामिल होने से मना कर दिया। क्षत्रिय के घर खाना खाने से मना कर दिया। ब्राह्मणों ने बताया कि तुम पर ब्रह्म हत्या का दोष है, पहले प्रायश्चित कर इस पाप से मुक्त हो, तब तुम्हारे घर हम भोजन करेंगे। क्षत्रिय खुद को दोषी मानने लगा। क्षत्रिय को अपनी गलती महसूस हुई और उसने ब्राह्मणों से अपने पापों का निवारण करने का तरीका पूछा। तब ब्राह्मणों ने बताया कि श्रावण माह के पक्ष की एकादशी को भक्ति भाव से भगवान श्रीधर का व्रत एवं पूजन कर ब्राह्मणों को भोजन करा के सदक्षिणा के साथ आशीर्वाद प्राप्त करने से इस ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्ति मिलेगी। ब्राह्मणों के बताए हुए तरीके पर व्रत करने पर एक रात भगवान श्रीधर ने क्षत्रिय को दर्शन देकर कहा कि तुम्हें ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्ति मिल गई है। कामिका व्रत करने से मनुष्य कुयोनि को प्राप्त नहीं होता और जो मनुष्य इस एकादशी के दिन भक्ति पूर्वक तुलसी दल भगवान विष्णु को अर्पण करते हैं, वे इस संसार के समस्त पापों से दूर रहते हैं। विष्णु भगवान जितने तुलसी दल से प्रसन्न होते हैं, उतना रत्न, मोती, मणि तथा आभूषण आदि से प्रसन्न नहीं होते।
क्योंकि तुलसी दल पूजन का फल चार भार चांदी और एक भार स्वर्ण के दान के बराबर होता है। तुलसी के पौधे को सींचने से मनुष्य की सब यातनाएं नष्ट हो जाती हैं और दर्शन मात्र से सब पाप नष्ट हो जाते हैं और स्पर्श से मनुष्य पवित्र हो जाता है। कामिका एकादशी की व्रत विधि इस प्रकार से है। एकादशी व्रत में तीन दिन का नियम होता है, मतलब दशमी, एकादशी और द्वादशी को कामिका एकादशी के नियमों का पालन करना होता है। इन तीन दिनों के दौरान व्रती चावल और चावल से बनी किसी भी चीज को खा नहीं सकता, वह उसके लिए पूर्णतया वर्जित होती हैं। इसके साथ ही लहसुन, प्याज और मसूर की दाल का सेवन भी वर्जित है। कामिका एकादशी में साफ सफाई का विशेष महत्व है। प्रातः काल उठकर स्नान करें और स्वच्छ वस्त्र पहनें और व्रत का संकल्प लें। स्नान आदि करके भगवान विष्णु की प्रतिमा को पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृत से स्नान कराने से पूर्व प्रतिमा को शुद्ध गंगा जल से स्नान कराना चाहिए। पंचामृत में दूध, दही, घी, शहद और शक्कर शामिल हैं। स्नान कराने के बाद भगवान को गंध, अक्षत, इंद्रजौ का प्रयोग करें और पर पुष्प चढ़ाएं। धूप, दीप, चंदन आदि सुगंधित पदार्थों से आरती उतारनी चाहिए। नैवेद्य का भोग लगाएं। इसमें भगवान श्रीधर को मक्खन, मिश्री और तुलसी दल अवश्य ही चढ़ाएं। विष्णु सहस्त्र नाम पाठ का जाप अवश्य करना चाहिए। मांस और मदिरा का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। ब्रह्मचर्य का पालन करें। एकादशी के दिन दातुन नहीं करना चाहिए। पेड़ पौधों को ना तोड़ें और ना ही किसी की निंदा और चुगली करें। नमक रहित फलाहार करें। फलाहार भी केवल दो समय ही करें। फलाहार में तुलसी दल का अवश्य ही प्रयोग करना चाहिए। व्रत में पीने वाले पानी में तुलसी दल का प्रयोग करना उचित होता है।
द्वादशी के दिन घर पर ब्राह्मण को बुलाएं और उन्हें खाना खिलाएं और सामर्थ्य अनुसार उन्हें दान दक्षिणा दें। उसके बाद स्वयं पारण करें। कामिका एकादशी की रात्रि को भगवान के मंदिर में जो जातक दीपक जलाते हैं, उसके पितर स्वर्ग लोक में अमृत पान करते हैं तथा जो घी या तेल का दीपक जलाते हैं, वे सौ करोड़ दीपकों से प्रकाशित होकर सूर्यलोक को जाते हैं। ब्रह्म हत्या तथा भ्रूण हत्या आदि पापों को नष्ट करने वाली इस कामिका एकादशी का व्रत मनुष्य को पूर्ण विधि विधान के साथ करना चाहिए। कामिका एकादशी के व्रत का महात्म्य श्रद्धा से सुनने और पढ़ने वाला मनुष्य सभी पापों से मुक्त होकर विष्णु लोक को जाता है। इसी तरह की अन्य बातें, उपाय और व्रत कथाएं जानने के लिए चैनल Vastushastra सब्सक्राइब करें और अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।